उसका ये कहना है कि कुछ जो बैट्समैन होते हैं वो सिंगल डबल में ज़रा नेचुरल होते हैं, तो मुझे छक्के मारने में बड़ी आसानी महसूस होती है और मैं छक्के मारने की जो सलाहियत है वो मेरे में बड़ी कूट कूट के भरी हुई है। क्या हुआ फिर आप एक सौ अट्ठावन पे सिर्फ सूर्या कुमार यादव बड़ा शानदार खेला।
अब इंडिया गया है, ऑब्वियसली आप क्लाइमेट के साथ एडजस्ट करने के साथ थोड़े थोड़े रन किए हैं, बाकियों ने भी, डीके ने भी किए हैं थोड़े से थोड़े से इसने हार्दिक पांड्या। अब आप कहेंगे स्काई, देख मेरा ख्याल है विराट कोहली जो है उन्होंने बैटिंग नहीं की, पे भी रख दें तब भी उनकी गली है, उनका मोहल्ला है, उनकी पिच है, उनके कंडीशंस हैं।
हम्म नहीं Iyer देखो, कल भी इस पर थोड़ी बात हुई थी कि वो शायद 2023 का जो वर्ल्ड कप है उसमें 50 ओवर में वो नंबर चार के लिए सबसे बेहतरीन कंटेंडर है। अभी परफॉर्मेंस उसकी बता रही है।
हाँ जी, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? ऑस्ट्रेलिया में हो रही है प्रैक्टिस और प्रैक्टिस मैच में ही सूर्यकुमार यादव ने दिखा दिया कि भाई खतरनाक मूड में हूँ, जरा बच के। चौके छक्कों की बरसात कर दी। विराट कोहली नहीं खेले हैं और कौन-कौन से खिलाड़ी नहीं खेले, कौन से खिलाड़ी खेले हैं, आपको यहाँ पूरी डिटेल सुनने को मिलेगी और उन पर एनालिसिस भी। स्कोर काफ़ी बड़ा नहीं था। क्या पिच ही ऐसी है, बाकी पिचेस भी ऐसी होगी? पाकिस्तान के खिलाफ जब खेल रहे होंगे तो भी क्या लो स्कोर होगा? कई सारे सवाल हैं, इसीलिए तो प्रैक्टिस हो रही है भाई कि थोड़ी बहुत समझ में चीज़ें आ जाएं। तो कैसी थी ओवरऑल प्रैक्टिस और कैसा है उस पर एनालिसिस रिव्यू, चलिए सुनते हैं।
उसका जो उसने बोला है जनाब, कल परफॉर्मेंस तो आपने देखी है, मैन ऑफ the match तो Iyer आया है, लेकिन Ishan Kishan के छक्के जो हैं वो अभी तक जो जहन में नक्श हैं अभी तक, क्योंकि उसका ये कहना है कि कुछ जो बैट्समैन होते हैं वो सिंगल डबल में ज़रा नेचुरल होते हैं, कुछ जो है वो थोड़ा टाइम लेके खेलते हैं। तो मुझे छक्के मारने में बड़ी आसानी महसूस होती है और मैं छक्के मारने की जो सलाहियत है वो मेरे में बड़ी कूट कूट के भरी हुई है। और कल खैर हमने देखा भी वो क्या हुआ फिर आप एक सौ अट्ठावन पे सिर्फ सूर्या कुमार यादव बड़ा शानदार खेला और बाकी कोई ख़ास परफॉर्मेंस
उनके जो है एक विकेट भुवी ले चुका है, दो विकेटें अर्शदीप ले चुका है। देखें ये ऑस्ट्रेलिया है यार रिजवान, फर्क है। जब आप जैसे आप गए न्यूजीलैंड में, आप लकीली पहला मैच आपका बांग्लादेश के साथ था, सब आओ देखें एक ही पैमाना रखते हैं ना।
हम्म
अब वेड वाला मेरा ख्याल है कल पूरी दुनिया ने देखा, किसी ने इनमें से रिएक्शन नहीं दिया। अब रात को जिस जिस गुलाम ने देखा होगा उस उसको एक दफा तो दिल में आया होगा कि वाकई यार ये तो कैच था और वेड ने ये बहुत ही ज्यादा ज्यादती की। और जो गुलामी की तमाम हदें पार चुका है, लिकिंग कर रहा है, शूज पॉलिश कर रहा है, उसके बारे में मैं कुछ नहीं कहूं। बात यह है, ए, ए, इसी में आ रहा हूं, जब आपने पहला न्यूजीलैंड में गए, आपने बांग्लादेश के साथ खेला, समहाउ आपको एडवांटेज।
अच्छा
अब न्यूजीलैंड अपने घर में खेल रहा है दोनों मैच, पाकिस्तान से भी बांग्लादेश से, तो कल न्यूजीलैंड ने कोई बहुत will wind किस्म की नहीं कर ली कि एक सौ स्कोर था बांग्लादेश का, आप इस चीज को जहन रखें।
हाँ जी,
और पाकिस्तान ने बड़े सुकून से वो मैच जो न्यूजीलैंड से हमने जीत लिया, बड़े मजे से जीत लिया। अब इंडिया गया है, ऑब्वियसली आप क्लाइमेट के साथ एडजस्ट करने के साथ थोड़े थोड़े रन किए हैं, बाकियों ने भी, डीके ने भी किए हैं थोड़े से थोड़े से इसने हार्दिक पांड्या। अब आप कहेंगे स्काई, देखें स्काई वो बैट्समैन है जो टी ट्वेंटी में, मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, एट प्रेजेंट किसी भी कंडीशन, वो जिस दिन ये समझ गया ना वैल्यू ऑफ his wicket, जैसे संजू सैमसन पिछले कुछ मैचों से अपनी विकेट की एक प्राइस लगवा, जैसे कल Iyer ने बैटिंग की है, जैसे Ishan Kishan ने कल बैटिंग की है, तो स्काई वो प्लेयर है जो किसी भी, और जितना पिच मजेदार होगा, फास्ट होगा, उतना इसके बैट पे बॉल, इसकी टाइमिंग बड़ी मजेदार है। देखिए जैसे हम रोहित शर्मा का कहते हैं ना, he somehow have one or two extra seconds, तो same apply on Sky. Sky at present मैं समझता हूं इस बच्चे के साथ बहुत बड़ी जुल्म और ज्यादती हुई। एटलीस्ट व्हाइट बॉल और एटलीस्ट टी ट्वेंटी इसको दो तीन साल पहले इंडिया के लिए खेल जाए। तीन छक्के तीन चौके देखे, उनकी बॉलिंग बुरी नहीं है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया की बात करें, तीन चार ऐसे बॉलर हैं उसमें जो ऑस्ट्रेलिया टाई और बेन रॉफ वगैरह, ये ऑस्ट्रेलिया को रिप्रेजेंट, और केल रिचर्डसन वगैरह, they had played for Australia.
जाय रिचर्डसन, पूरी टीम ही बल्कि बता दें आपके क्या है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की।
मैं आपको पूरी टीम बता देता हूं कि जो दोस्त रोहित शर्मा है, ऋषभ पंत है, सूर्या कुमार यादव है, दीपक हुडा ने भी थोड़े रन किए हैं, कोई बीस आठ, हार्दिक पांड्या है, दिनेश कार्तिक है, अक्षर पटेल है, हर्षल पटेल है, भुवनेश्वर कुमार है, अर्शदीप है और युजवेंद्र चहल हैं।
और देखिए देखिए आप
तो इस मैच में मेरा ख्याल है विराट कोहली जो है उन्होंने बैटिंग नहीं की।
हम्म the king is resting today. चार पांच बंदे उनके तो आपने रेगुलर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से देखे हुए हैं और बाकी भी आ,
और इस तेज विकेट पे एक सौ अट्ठावन रन माड़ा नहीं है, पहला मैच है।
हाँ नहीं, जो दूसरों की सूरत हाल है, अगर वो छः ओवरों में कोई चालीस पचास होते एक आधी विकेट पे तो फिर थोड़ा कंसर्न था, लेकिन जब के वो भी आउट हो, हो रहे हैं one after another, it shows के आसान नहीं है वहाँ पर बैटिंग करना भैया। और पिंकी कुमारी कहने जी great performance by young Indian bowlers and good batting by Iyer and Ishan Kishan. Absolutely Pinky Kumari, uh, आप सही कह रही हैं। और इंडियन बॉलर्स ने भी कल uh, ख़ास करके सिराज ने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, और फिर Iyer और Kishan they were they were too good yesterday. Iyer ने चौकों से बड़ी शानदार अपनी सेंचुरी बनाई और Ishan Kishan थोड़ा चूक गए, तिरानवे रन बनाए उन्होंने, लेकिन जिस तरह की उन्होंने कल छक्के मारे ख़ास करके नोकिया को, तो वो डिज़र्व करते थे सौ, बस आउट हो गए, उनकी किस्मत में नहीं था सौ करना <coughs> लेकिन उनकी इनिंग्स बहुत ही लाजवाब थी। और सौ नहीं आया, आना चाहिए था, आ जाता, क्योंकि टाइम भी गुजारा, फिर बाद में हिटिंग भी की स्पिनर्स के खिलाफ, फास्ट बॉलर्स के खिलाफ, खास करके नोकिया के खिलाफ, तो मैच भी गिरफ्त में था, लेकिन शायद किस्मत में नहीं था।
केएल राहुल, विराट कोहली और अश्विन ये वाला प्रैक्टिस मैच नहीं खेले आज इंडिया के लिए।
एनीवेज, तो लाइव नहीं आ रहा किसी टीवी चैनल पे कि जिस पे आप देखें।
पे भी रख दें तब भी उनकी गली है, उनका मोहल्ला है, उनकी पिच है, उनके कंडीशंस हैं और आप वहां जाके खेल रहे हैं। जी।
नहीं, एब्सोल्युटली, जैसे आके इंट्रो पे आपसे बात की थी कि देखने में तो एक सौ अट्ठावन कम लग रहा है कि बीस ओवरों में एक सौ अट्ठावन और पूरी टीम भी आउट नहीं हुई, लेकिन साथ ये भी आपसे अर्ज किया कि अब हमें नहीं मालूम कि पिच की नौइयत क्या है। हाँ सही है।
मैं तो कभी भी Iyer की, हमें सिर्फ यही होता है कि वो थोड़ा सा अगर ऑन the field ध्यान दे तो मजा आ जाए।
नहीं Iyer देखो, कल भी इस पर थोड़ी बात हुई थी कि वो शायद दो हज़ार तेईस का जो वर्ल्ड कप है उसमें पचास ओवर में वो नंबर चार के लिए सबसे बेहतरीन कंटेंडर है। अभी परफॉर्मेंस उसकी बता रही है, दिखा रही है, आपके सामने है। और इंडिया में वर्ल्ड कप खेला जाएगा और ऐसा भी नहीं है कि शॉर्ट बॉल पे वो बिल्कुल ही फारग हो जाता है, बेहतरी थोड़ी वो लेके आए तो हाँ हाँ तो ही is good, अच्छे बड़े दिल से खेलता है।
कल लाया है वैसे, कल लाया है।
देखो पहले मैच में भी बेशक इंडिया हार गया, लेकिन जब पहले क्या बैटिंग हो रही थी पहले मैच में, जब Ishan Kishan, गायकवाड़ वगैरह ये क्या खेल रहे थे, ये धवन आउट होके चला गया, ऊपर से गिल भी तीन चार विकेटें कैसी, और चलो वो तो गिल का तो ये है अगर खड़ा रहेगा तो रन आएगा, नहीं तो आउट होके चला जाएगा बाहर।
गिल भी इवन के क्या खेला है पहले मैच में?
लेकिन बाकियों ने इतना स्लो, इतना सोलह गेंदों पे एक स्कोर गायकवाड़ का, ठीक है पिच मुश्किल है, we understand, लेकिन इतनी भी क्या मुश्किल। तो उस पिच पे आके ये जिस तरह सेल्फलेस क्रिकेट खेला था ये Iyer, आते ही इसने जो अटैक स्टार्ट किया था वहीं से रन्स का मोमेंटम जो थोड़ा स्टार्ट हुआ था। तो इस तरह के जो बैट्समैन या बॉलर या टीम में जो खिलाड़ी होते हैं वो बहुत ही वाइटल होते हैं।
बिल्कुल दोस्तों, मूड मूड की बात है, वाइटल खिलाड़ियों की कमी नहीं है इंडिया में, कोई भी चलता चलता <laughs> वाइटल खिलाड़ी बन जाता है। जोकिंग, मतलब कि दम सभी में है, मूड होना जरूरी है। नहीं भूलना चाहिए हमें कि यहाँ तो सभी दिल जले हैं। और दोस्तों बात भी कहीं ना कहीं सही है एकदम, जब बात दिल पर लगती है तभी परफॉर्म करती है हमारी टीम। और अब साउथ अफ्रीका को किस तरह से धोया Ishan Kishan, श्रेयस Iyer की जैसे अंत में बात हो रही थी, तो कोई, कोई काबिलियत में कोई कमी नहीं है और कल उन्होंने दिखा भी दिया। क्रीज पर बैटिंग प्रदर्शन के साथ साथ बड़े दिल का प्रदर्शन भी उन्होंने किया कि ये मैन ऑफ the match जो है इसके हकदार जो हैं Ishan Kishan हैं, ये उन्होंने कहा। कई सारे और अच्छे वीडियोस क्रिकेट पर हैं, ज़रूर देखिएगा। और इसके बारे में आपने जो अभी यहाँ राय सुनी इस पर आपकी क्या राय है उस पर भी अपनी बात कहिएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।